प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। एक और नया दिन परमेश्वर ने हमको दिखाया, एक नई सुबह हमारे जीवन में जोड़ दी। हम परमेश्वर को कोटि-कोटि धन्यवाद दें। आज बहुत ही खुशी का दिन है क्योंकि आप सब ने मुझे मेरे बर्थडे का गिफ्ट दिया है। आज जो सब्सक्राइबर हैं वो पचास हज़ार से ज़्यादा हो चुके हैं। मैं आप सबका हृदय से धन्यवादी हूँ और मैं गुजारिश करता हूँ कि इसी तरह मेरे साथ बने रहिए और मेरी हौसला अफजाई कीजिए और भी लोगों को हमारे साथ जोड़िए ताकि जो हमारी ज़िद है वो पूरी हो सके। Praise the Lord. मैं परमेश्वर का कोटि-कोटि धन्यवाद देता हूँ कि परमेश्वर ने मुझे यूज़ किया, इस्तेमाल किया, प्रयोग किया ताकि उसके वचन जो जीवित वचन है, जो उसकी सच्चाई है, वो मैं आप तक पहुँचा सकूँ। Praise the Lord. बहुत ही खुशी का अवसर है। मैं परमेश्वर का कोटि-कोटि धन्यवाद देता हूँ, आप सबका धन्यवाद देता हूँ कि आज जो सिलसिला मैंने 2016 से शुरू किया था, इस चैनल को जिस दिन मैंने बनाया था, उसके बाद से आज 2022 आ गया है और आज पचास हज़ार सब्सक्राइबर हैं। मैं हृदय से धन्यवादी हूँ परमेश्वर का, आप सबका, और उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ कि ये सिलसिला आगे बढ़ता चला जाएगा और बहुत जल्दी हम पचास हज़ार से दुगने होने वाले हैं। Praise the Lord. प्रार्थना करते रहिएगा मेरे लिए और मेरे जन्मदिन के लिए मेरे लिए एक बाइबल वर्स ज़रूर लिखिएगा ताकि मैं आत्मिक उन्नति और ज़्यादा कर सकूं। Praise the Lord. धन्यवाद देता हूँ आपके मैसेजेस के लिए, धन्यवाद देता हूँ आपके लाइक के लिए और धन्यवाद देता हूँ आपके सब्सक्रिप्शन के लिए। Praise the Lord. मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey एक नया संदेश लेकर आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। तो इस ज़िद में मेरे साथ शामिल हो जाइए क्योंकि ज़िद है सच को फैलाने की। बहुत बुरी तरह से हम इस सच को फैलाएंगे ताकि जन जन जान सके कि सच्चाई क्या है। Praise the Lord. एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को मैं शुरू करूंगा। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद देता हूँ प्रभु, आज के सुंदर समय के लिए तूने दिया है। आज के वचन को शेयर करने के लिए मेरी मदद सहायता कर। मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर। मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गुण भेद की बातें इस वचन में छिपी हैं वो हम पे प्रकट करना। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ प्रभु जी। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग बीमारी को, चिंता को, परेशानी को अपने सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर कर दे प्रभु। परमपिता परमेश्वर, कल जितने भी लोगों ने अपने प्रेयर रिक्वेस्ट भेजे हैं उन सबके जीवन से भी दुख, बीमारी, चिंता, परेशानियों को दूर कर, बेरोजगारी को दूर कर, प्रभु जी कमी घटी को दूर कर और प्रभु जी बांझपन को दूर कर, जिनके लोग खो गए हैं प्रभु जी वो घर वापस आ जाए मेरे प्रभु। और प्रभु जी जिनके घर में लड़ाई झगड़े हैं, नशा है, वो भी दूर कर दे। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। तो प्रेज the Lord. आज का जो संदेश है वो परमेश्वर और मनुष्य के बीच जो संबंध है उसके विषय में है। हम देखते हैं जब हम संसार में रहते हैं तो हमारे जो अजीज़ हैं, हम हमारे जो सगे संबंधी हैं, हमारे दोस्त हैं, वो हमसे नाराज़ हो जाते हैं तो हम बहुत विचलित हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, इरिटेट हो जाते हैं कि अब मनाएं तो मनाएं कैसे। बहुत कोशिशें करते हैं, लेकिन कोशिशों के बाद भी जब हमारे अजीज़ मानते नहीं हैं तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। करें तो करें क्या। हम कभी फ़ोन करते हैं बार बार, पता चला फ़ोन ही नहीं उठा रहे हैं, फ़ोन स्विच ऑफ कर दिया तो और ज़्यादा हालात ख़राब हो जाते हैं, हमारी हालत भी ख़राब हो जाती है। ये संसारिक रिश्ते हैं। संसारिक रिश्तों को बनाए रखने के लिए हम कितनी मशक्क़त करते हैं, कितनी मेहनत करते हैं। हाँ, एक रिश्ता और है और वो है परमेश्वर का और मनुष्य का। परमेश्वर का और मनुष्य का। आज बाइबल से मैं पांच बातें आपको बताऊंगा जिसके करने से हम परमेश्वर की संतान बन जाएंगे, हम परमेश्वर के पुत्र और पुत्रियां बन जाएंगे, हम परमेश्वर के नज़दीक रहने वाले उसके बेटे और बेटियां बन जाएंगे। Praise the Lord. ध्यान से सुनिएगा आज के वचन को। पांच बातें हैं ऐसी जो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम देखते हैं यूहन्ना एक अध्याय और उसके बारहवें पद को। वहां पर लिखा है कि जितनों ने उसे ग्रहण किया उसने उन्हें परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दिया, अर्थात उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास करते हैं। Praise the Lord. जिन्होंने यीशु मसीह को ग्रहण कर लिया, जो यीशु मसीह के नाम पर ही विश्वास करते हैं, वो परमेश्वर की संतान बन जाते हैं। उनको परमेश्वर की संतान होने का अधिकार मिल जाता है और वो हे अब्बा और हे पिता कहकर प्रार्थना करते हैं। Praise the Lord. बहुत ज़रूरी है प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करना। लिखा है, मैं फिर से पढ़ देता हूँ कि जितनों ने उसे ग्रहण किया, अब जितनों में सब आ गए। अब जो पैदाइशी क्रिश्चियन है वो ये ना समझे कि उन्हें यीशु मसीह को ग्रहण नहीं करना, नहीं, उन्हें भी यीशु मसीह को ग्रहण करना पड़ेगा, करना पड़ेगा। लिखा है कि जितनों ने उसे ग्रहण किया उसने उन्हें परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दे दिया। एक हमें अधिकार मिल गया कि हम उसे पिता अब्बा कहकर पुकार सके। Praise the Lord. जितनों ने उसे ग्रहण किया उसने उन्हें परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दिया, अर्थात उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास करते हैं। जब हम प्रार्थना करते हैं तो आखिर में कहते हैं यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। इतने शब्द ये हमारे विश्वास के लिए बहुत ज़रूरी हैं। जब हम बोलते हैं कि यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं आमीन, तो आमीन करते ही समझ लेना चाहिए कि हमारा काम हो गया। ऐसा विश्वास होना चाहिए हमारा। यदि हम यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करते हैं तो हम परमेश्वर के पुत्र और पुत्रियां कहलाएंगे। Praise the Lord. दूसरी बात है रोमियो आठ अध्याय और उसका चौदह पद। यहाँ इस प्रकार से लिखा है कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलते हैं वे ही परमेश्वर के पुत्र हैं। उसकी आत्मा के चलाए, आत्मा कहाँ चलाता है? आत्मा कभी गलत रास्ते पर लेकर नहीं जाता। आत्मा कभी बाध्य नहीं करेगा आपसे कि आप शराब पिएं, नशा करें, पान बीड़ी सिगरेट तंबाकू गुटखा खाएं, नहीं करेगा। आत्मा कभी आपको बाध्य नहीं करेगा कि आप व्यभिचार करें, गंदी बातें सोचें। आत्मा कभी भी आपको बाध्य नहीं करेगा कि आप मुंह से गालियां निकालें या छेड़खानी करें या व्यर्थ की बातें आपके दिमाग में आए। आत्मा कभी भी आपको बाध्य नहीं करेगा कि आप अपने से बड़ों का अनादर करें और परमेश्वर से दूर रहें। आत्मा जो है वो पवित्र आत्मा है, वो पवित्र कामों की ओर अग्रसर करेगा, पवित्र कामों के लिए बाध्य करेगा। वो बाध्य करेगा कि हम प्रार्थना करें, वो बाध्य करेगा कि हम आराधना करें, वो बाध्य करेगा कि हम बाइबल पढ़ें, वचन पढ़ें, वो बाध्य करेगा कि हम परमेश्वर के लोगों की संगति में रहें, वो बाध्य करेगा कि हम भलाई करें, वो बाध्य करेगा कि हम गाली के बदले गाली ना दें और कोई भी अपराध, गलती, गुनाह हम ना करें। वो बाध्य करेगा कि हम अपने आप को पवित्र रखने का पूरा का पूरा प्रयास करें। Praise the Lord. तो जो लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलते हैं वो ही परमेश्वर के पुत्र हैं। Praise the Lord. तीसरी बात, मत्ती पांच अध्याय और उसका नौ पद, यह लिखा है कि धन्य वे जो मेल करवाने वाले हैं, क्योंकि वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। धन्य है वे जो मेल करवाने वाले हैं। मेल मतलब मनुष्य का परमेश्वर से और मनुष्य का मनुष्य से।
मनुष्य का मनुष्य से और परमेश्वर का मनुष्य का परमेश्वर से मेल जो करवाते हैं, जो मिला देते हैं लोगों को परमेश्वर से, जो मिला देते हैं लड़ाई झगड़ा करके अलग किए हुए लोगों को, जो मनमुटाव में अपने जीवन को जी रहे हैं, जिन्होंने कई वर्षों तक एक दूसरे से बात नहीं की है, उनको जो मिला देते हैं, जो नहीं जानते कि प्रभु कौन है, जो नहीं जानते कि पाप क्या है, जो नहीं जानते कि स्वर्ग क्या है, जो नहीं जानते कि सच्चाई क्या है, उनको परमेश्वर से मिला देने वाले लोग परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। यीशु मसीह के शब्द हैं, मत्ती पाँच और उसके नौ पद में लिखा है कि धन्य है वे जो मेल करवाने वाले हैं, क्योंकि वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। Praise the Lord. चौथी बात है, मत्ती पाँच अध्याय में ही है, उसका तरतालीस से पैंतालीस पद तक यह लिखा है कि तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से प्रेम रखना और अपने बैरी से बैर। यहाँ पर यीशु मसीह शिक्षा दे रहे हैं चेलों को और वो बता रहे हैं कि ऐसा व्यवस्था में लिखा गया है कि अपने पड़ोसी से प्रेम रखना और अपने बैरी से बैर, यानी कि पड़ोसी से ही प्रेम रखना, जो तुम्हारा बैरी है उससे बैर रखना, क्योंकि दांत के बदले दांत, आंख के बदले आंख, ये व्यवस्था की कहानी है। तो यहाँ पर यीशु मसीह उसको चेंज कर रहे हैं, बदल रहे हैं, व्यवस्था को बदल कर और थोड़ा सा कठिन बना रहे हैं। लिखा है कि तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से प्रेम रखना और अपने बैरी से बैर, ये कहा गया था व्यवस्था में। लेकिन अब यीशु मसीह क्या कह रहे हैं, परंतु मैं तुमसे कहता हूं कि अपने बैरियों से प्रेम रखो। यीशु मसीह के शब्द, यीशु मसीह की आज्ञा, यीशु मसीह के कथन, वो आसान था या ये आसान है? वो मुश्किल था या ये मुश्किल है? ये मुश्किल है, ये कठिन है। हम अपने बैरी से कभी प्रेम नहीं कर सकते, लेकिन अगर यीशु मसीह ने कहा है तो हमें करना पड़ेगा, क्योंकि वो आज्ञा है, और अगर इस आज्ञा का हमने उल्लंघन किया है तो हम पाप कर रहे हैं। Praise the Lord. तो लिखा है चवालीस आयत में, परंतु मैं तुमसे कहता हूं कि अपने बैरियों से प्रेम रखो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो। सताने वालों के लिए प्रार्थना करो। हम ऐसा नहीं करते। जो हमारे सताने वाले हैं उनके लिए हम ऐसी प्रार्थना करते कि प्रभु उसने मेरे साथ ऐसा किया है, तू उसको देख। ऐसा करते हैं। हमें उसके लिए कैसी प्रार्थना करनी, प्रभु तू उसे आशीष दे, उसे समझ बुद्धि ज्ञान दे ताकि वो अपने आप को बदले। इस प्रकार की प्रार्थना हम अपने सताने वालों के लिए करें। परमेश्वर उसके हृदय को चेंज करेगा और फिर क्या होगा कि वो खुद ब खुद हमारे पास आकर क्षमा मांगेगा। Praise the Lord. पैंतालीस पद में लिखा है, जिससे तुम अपने स्वर्गीय पिता की संतान ठहरोगे।
दो काम यहाँ पर बताए गए हैं, एक तो बैरियों से प्रेम और सताने वालों के लिए प्रार्थना। ऐसा करेंगे हम तो हम परमेश्वर की संतान ठहरेंगे। ऐसा करने से तो लिखा है, जिससे तुम अपने स्वर्गीय पिता की संतान ठहरोगे, क्योंकि वह भलों और बुरों दोनों पर अपना सूर्य उदय करता है और धर्मियों और अधर्मियों दोनों पर मेह बरसाता है। मेह बरसाने का मतलब है बारिश करता है। वो कभी किसी का पक्षपात नहीं, ये नहीं कहता कि ये ज़्यादा धर्मी है, ये बहुत अच्छा प्रीचर है, ये बहुत अच्छा टीचर है, इसके बहुत चर्च के मेंबर बहुत ज़्यादा हैं, इसके फॉलोवर्स बहुत ज़्यादा हैं, तो बारिश इसकी तरफ कर देता हूँ, इधर बारिश होगी इधर नहीं होगी। ऐसा कभी नहीं करता प्रभु। वो सबके ऊपर बारिश करता है, सब पर धूप पर बरसाता है, सबको खाने को देता है, सबको पीने को देता है। परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता। और वो आज हमें वो शिक्षा देता है कि अपने बैरियों से प्रेम रखो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो। Praise the Lord. तब हम उसकी संतान ठहरेंगे। आखिर में हम देखेंगे पांचवा जो पॉइंट है वो है दूसरा कुरिन्थियों और उसका छह अध्याय चौदह आयत से मैं पढ़ूंगा। यह इस प्रकार से लिखा है कि अविश्वासियों के साथ असमान जुए में ना जुतो, क्योंकि धार्मिकता और अधर्म का क्या मेलजोल या ज्योति और अंधकार की क्या संगति। ऐस अविश्वासियों के साथ असमान जुए में ना जुतो। असमान जुआ मतलब जो समानता ना हो। जुआ जो बैलों के कंधे पर रखा जाता है, जिससे हल जोता जाता है, उसको कहा जाता है। पंद्रह आयत में लिखा है, और मसीह का बलियाल के साथ क्या लगाव या विश्वासी के साथ अविश्वासी का क्या नाता, और मूर्तों के साथ परमेश्वर के मंदिर का क्या संबंध, क्योंकि हम तो जीवते परमेश्वर का मंदिर हैं। और जैसा परमेश्वर ने कहा है कि मैं उनमें बसूंगा और उनमें चला फिरा करूंगा और मैं उनका परमेश्वर होऊंगा और वो मेरे लोग होंगे। सत्रह आयत में देखिए क्या लिखा है, इसलिए प्रभु कहता है कि उनके बीच में से निकलो और अलग रहो और अशुद्ध वस्तु को मत छुओ, तो मैं तुम्हें ग्रहण करूंगा और तुम्हारा पिता होऊंगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होगे। यह सर्वशक्तिमान प्रभु परमेश्वर का वचन है। उनके बीच में से निकलना है। तो लिखा है कि तब मैं तुम्हारा पिता होऊंगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होंगी। Praise the Lord. तो ये पांच बातें मैंने बताई हैं। हम देखें अगर तो सबसे पहले हमें यूहन्ना एक बारह में हमें बताया जाता है कि हम यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करें, उसे ग्रहण करें। उसके बाद हम रोमियो आठ चौदह में पढ़ते हैं कि जो उसके आत्मा के चलाए चलते हैं वही परमेश्वर के पुत्र हैं। फिर हम मत्ती पाँच की नौ में पढ़ते हैं कि जो मेल कराने वाले हैं वही उसकी संतान है। फिर हम मत्ती पाँच की तरतालीस से पैंतालीस आयत तक पढ़ते हैं कि अपने बैरियों से जो प्रेम रखते हैं और अपने सताने वालों के लिए जो प्रार्थना करते हैं वही उसकी संतान है। फिर हम दूसरा कुरिन्थियों छः अध्याय चौदह से अठारह पद तक पढ़ते हैं कि हमें ऐसी संगति से अलग होना है जहाँ पर हमारी आत्मिकता खराब हो सकती है, तभी प्रभु हमें ग्रहण करेगा और हमारा पिता होगा और हम उसकी संतान होंगे। Praise the Lord. अंत में एक वचन पढ़ के मैं समाप्त करूंगा। गलातियों की पुस्तक छः अध्याय चार अध्याय छः और सात आयत, यहाँ लिखा है, तुम जो पुत्र हो, अब क्या हो गए हम पुत्र हो गए, ठीक है। लिखा तुम जो पुत्र हो इसलिए परमेश्वर ने अपने पुत्र के आत्मा को जो हे अब्बा हे पिता कहकर पुकारता है हमारे हृदय में भेजा है। जब हम पुत्र बन गए तो उसके आत्मा को, प्रभु यीशु मसीह के आत्मा को कहाँ भेजा? हमारे हृदय में भेजा है। इसलिए तू अब दास नहीं परंतु पुत्र है, और जब पुत्र हुआ तो परमेश्वर के द्वारा वारिस भी हुआ। स्वर्गीय वस्तुओं के वारिस बन जाएंगे हम यदि इन पांचों बातों को हम अपनाएंगे तो। Praise the Lord. तो परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आकर आप बताइए और इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें और वो भी आगे बढ़ा सकें। और मेरा मुहिम है, जिद है सच को फैलाने की, तो इस मुहिम में मेरे साथ शामिल हो जाइए। और अगर हाँ आप भी ज़िद्दी हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए कि हाँ मुझे भी ज़िद है सच को फैलाने की। Praise the Lord. दोस्तों 25 तारीख को मेरा बर्थडे है, मुझे ज़रूर विश कीजिएगा, एक वचन देकर मुझे आशीषित कीजिएगा ताकि मेरा आत्मिक ग्रोथ हो। यही आपका गिफ्ट है। Praise the Lord. और मैं एक नया चैनल है मेरा, है तो पुराना, उसका नाम मैंने चेंज करके उसे शॉर्ट वीडियो के लिए बनाया है, जिसका नाम मैंने रखा है ट्रू पर्ल्स, बाइबल के सच्चे मोती। छोटी छोटी सी बातें हम जानेंगे बाइबल की, जिनके अर्थ होंगे, जिनके बारे में मैं बताऊंगा। 15-16 सेकंड का संदेश होगा, लेकिन बड़ी बात उसमें होगी। Praise the Lord. तो बने रहिएगा मेरे साथ, बहुत आगे जाना है, बहुत दूर तक जाना है और सच को फैलाना है, क्योंकि ये जो प्लेटफॉर्म है, ये जो चैनल है, ये आपका चैनल है। इसे ग्रोथ कीजिए, इसे आगे बढ़ाइए और इस मुहिम में मेरे साथ शामिल हो जाइए, क्योंकि यहाँ पर ना विरोध है और ना क्रोध है, सिर्फ सच का प्रचार है। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और परमेश्वर की संतान होकर उसको धन्य कहिए। Praise the Lord.